चटपटी मज़ेदार स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji के लिए तैयार हो जाइए। आज मैं लाई हूँ आपके लिए फटाफट बनने वाली ये स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji. इस रेसिपी में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि ट्राइड एंड टेस्टेड हैं, साथ ही ऐसी रेसिपी जो कि झटपट भी बनेगी और मज़ेदार भी, चटपटी भी। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, साढ़े चार सौ से पाँच सौ ग्राम के करीब हमें वेजिटेबल लेनी है। मैंने यहाँ पे कैप्सिकम ली है, कैरेट ली है, धो के अच्छे से काट लिया है। गोभी दोनों तरह की, कैबेज, कॉलीफ्लावर, इसे भी ना मैंने वॉश करके कट कर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप मटर, उसे मैंने बॉईल करके अलग से रेडी रखा है। थोड़ा सा चुकंदर लिया है, एक चौथाई पीस, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आता है pav bhaji में। pav bhaji को जल्दी बनाने का पहला सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने सारी वेजिटेबल्स को चॉप कर लिया है। चॉप करने से क्या होगा, ये एक तो जल्दी गल जाएंगी जब हम इन्हें कुकर में विसल लगवाएंगे, और साथ के साथ हमें उसके बाद इसे मैश नहीं करना पड़ेगा। देखिए इतना आप बारीक चॉप कर लीजिए। मटर के अलावा सारी वेजिटेबल्स को मैंने यहाँ चॉप कर लिया है। आप चाहें तो कोई और वेजिटेबल भी ले सकते हैं, जैसे कि कच्चे केले, घिया और कोई भी सब्जी जो कि आपके बच्चे वैसे नहीं खाते पर आप इसमें डाल सकते हैं। आलू मैंने अलग से बॉईल कर लिए थे, चार आलू मैंने यहाँ पे लिए हैं। ठंडे होने के बाद उसे कद्दूकस कर लेंगे। दोस्तों जब तक हम आलू ग्रेट करते हैं काम कर लेते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। सारे इंग्रेडिएंट्स को स्टेप बाय स्टेप रेडी कर लेते हैं। आलू हमारे मैश हो चुके हैं। अब जो हमें एक टमाटो की प्योरी रेडी करनी है, मैंने यहाँ पे सेवन टमाटोज़ लिए हैं मीडियम साइज़ के, उसे धो के मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। दूसरी ओर हमने रेडी करनी है एक जिंजर गार्लिक पेस्ट। अदरक का टुकड़ा लेना है और पंद्रह से बीस लहसुन की कली उसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। थोड़ी पतली पेस्ट बनानी है पानी का यूज़ करते हुए। अब क्या करेंगे जी, एक कुकर लेंगे और उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून घी, डेढ़ टीस्पून pav bhaji मसाला, साथ ही ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून देगी मिर्च, बहुत बढ़िया कलर के लिए। इस सबको सौटे कर लेंगे। मसाले डालते हुए और मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम को लो ही रखना, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। अब सारी वेजिटेबल्स जो हमने चॉप करके रखी थी, मटर को मैंने अलग बॉईल किया था, ध्यान रखिएगा। बाकी सारी सब्जियों को हम इसके अंदर ऐड करके उसे मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला है अच्छे से कोट हो जाए। साथ ही हम यहाँ पे ऐड कर देंगे आधा ग्लास पानी, यानी कि सौ एम एल। थोड़ा सा नमक, मैंने यहाँ पे आधा टीस्पून नमक डाला है। Second most important tip note कर लीजिए, नमक डालने से ना सब्जियाँ आसानी से गल जाती हैं और साथ ही नमक जो है सब्जियों में रम जाएगा, इसलिए हमने इस टाइम पे नमक ऐड किया है।
अब अच्छे से मिक्स करके विसल लगाने के लिए कुकर को हम रख देंगे हाई फ्लेम पर। चार पाँच विसल आने के बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे। विसल को अपने आप सेटल होने देंगे और जैसे ही विसल निकल जाए तो उसके बाद ओपन करके देखेंगे, देखिए कितने बढ़िया से गली हैं ये सब्जियाँ और कलर भी कितना अच्छा है। अब हमें इसका मसाला रोस्ट करना है तो एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे एक टीस्पून घी, साथ ही डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर हम बीच में और भी ऐड करेंगे, अभी स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऐड करना है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। जैसे ही ये मेल्ट हो जाए इसमें ऐड कर देंगे तीन बारीक चॉप की हुई ग्रीन चिली। बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, तीखापन आएगा हमारी pav bhaji में। एक टीस्पून कस्तूरी मेथी रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम को लो ही रखना है। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। डेढ़ टीस्पून pav bhaji मसाला, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। लो फ्लेम पर इसे रोस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे जो लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया था ना, वो दो दो चम्मच घेर के उसे मिक्स करते जाएंगे ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। ज़्यादा नहीं हमें इसे भूनना है, बस हल्का सा टेस्ट जो है वो प्रोमिनेंट हो जाए। मैं यहाँ पे प्याज ऐड नहीं कर रही हूँ। प्याज ऐड करने से थोड़ा सा pav bhaji में मीठापन आ जाता है, वो मुझे नहीं चाहिए। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji बना रही हूँ मैं यहाँ। अब जो टमाटर ग्राइंड करके रखे थे वो इसमें ऐड कर रही हूँ। धीरे धीरे करके ऐड कर रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और फ्लेवर्स जो हैं वो प्रोमिनेंट आए। इस टाइम पे फ्लेम मीडियम टू हाई रख सकते हैं आप, बस मिक्स करते जाइएगा साथ के साथ। अब कुछ मसाले मैं ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ नमक एक टीस्पून। ध्यान रखिएगा नमक हमने सब्जियों में भी डाला हुआ है तो उस हिसाब से डालिएगा। दो टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून गरम मसाला। मिक्स कर लेंगे और सारे ये जो मसाले हैं इसे अच्छे से पकने देंगे। उसके लिए एक बार इसे लिड से कवर कर देते हैं। पाँच से सात मिनट इसे ऐसे ही पकने देंगे। बीच बीच में इसे सौटे करते रहना है लिड हटा के। लिड से कवर करने से क्या होगा, जो मसाले हैं अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएंगे हमारी टोमेटो प्योरी में। देखिए ये अच्छे से पक चुकी है, कैसे पता लग रहा है घी जो है सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे जो हमने बॉईल की थी वेजिटेबल्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पाँच सात मिनट इसे भी पकने देंगे, लिड से कवर कर लेंगे ताकि जो वेजिटेबल्स हैं और जो हमारी ग्रेवी थी वो अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाए, सारे मसाले एक तरह से मिक्स हो जाएं। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे भी पकने देंगे, बीच बीच में सौटे करते रहेंगे। इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे मैश किए हुए आलू जो हमने रेडी रखे हुए थे। अगर हम आलू पहले ही ऐड कर देते ना तो जो वेजिटेबल्स और जो टमाटो प्यूरी अच्छे से पकनी थी वो नहीं पक पाती। तो हम स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसीजर को फॉलो करेंगे तो बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji बनेगी हमारी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि आलू भी हमारी ग्रेवी में अच्छे से सेटल हो जाएं। इसे भी लिड से कवर कर देंगे सात आठ मिनट के लिए। साइड बाय साइड मैंने पानी बॉईल कर लिया था। बॉईल पानी ही गेरना है इस pav bhaji में। धीरे धीरे करके ऐड करते रहिएगा। जैसे ही आपको लगे कि pav bhaji गाढ़ी होने लगी है तो पानी ऐड कर दीजिएगा। इसी टाइम पे हम ऐड कर देंगे बॉइल्ड मटर। मटर हमारे बॉइल्ड थे तो हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, इसलिए हम एंड में ऐड कर रहे हैं। इस टाइम पे थोड़ा सा बटर ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे, और साथ ही साथ तीन से चार टीस्पून लेमन जूस मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। इससे वो टैंगी टेस्ट आएगा जो स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji में आता है ना। बस लास्ट के पाँच मिनट इसे लिड से कवर करके बीच बीच में सौटे करते रहेंगे। फ्लेम को लो रखिएगा इस टाइम पे। देखिए रेडी हो गई हमारी बढ़िया सी pav bhaji. आप देख सकते हैं ऑयल थोड़ा सेपरेट हो गया है, तो इससे हमारी जो pav bhaji है, लजीज pav bhaji, वो तैयार है सर्व करने के लिए। आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी? तो देर किस बात की है, झटपट बनाइए और फटाफट से सर्व कीजिए। बहुत ही आसान रेसिपी है, मेरा यकीन मानिए। अब मैं पाव को सेकने का भी एक अलग स्टाइल आपको बताने वाली हूँ। एक तवे पे मैंने घी और बटर दोनों थोड़ा-थोड़ा ऐड करा है और थोड़ा सा हरा धनिया। फ्लेम को लो रखना है, थोड़ी सी टमाटो केचप, और अब पाव को सेकेंगे हम। अगर आपको थोड़ा सा स्पाइसी पसंद है तो आप इस टाइम पे लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। है ना नया तरीका पाव को सेकने का। इन सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को स्पेशली फॉलो कीजिए और बढ़िया सी मज़ेदार pav bhaji अपने घर पर बनाइए और सर्व कीजिए। मैंने pav bhaji बनाने में प्याज का यूज़ नहीं किया है, उससे जो pav bhaji में, घर की pav bhaji में मीठा मीठा सा स्वाद आता है वो नहीं आएगा। Pav bhaji को इसी स्टाइल से एक बार ट्राई ज़रूर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया tasty recipes, tips and tricks के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.